भाई कड़ाके की ठंड में अगर गरम गरम पकौड़े खाने को मिल जाए तो क्या बात है। हेलो दोस्तों, मैं हूं सुनीता कोटवानी और स्वागत है आप सभी का Kotwani's Kitchen में। तो आज हम बनाने जा रहे हैं हरी प्याज के पकौड़े, Spring Onion. जी हाँ, Spring Onion के पकौड़े। भाई हमेशा Spring Onion की सब्जी ही क्यों खाई जाए, पकौड़े भी ट्राई कीजिए। तो आइए स्टार्ट करते हैं। अब एक बाउल में मैं यहाँ पे 250 ग्राम्स ऑफ हरी प्याज लूँगी, जिसका अनियन पोर्शन और ग्रीन पोर्शन दोनों ही मैंने यहाँ पे इस्तेमाल किया है। इसे मैंने अच्छे से धो के बारीक काट के रखा हुआ है। अब मैं इसमें डालूंगी एक मीडियम साइज़ का aloo जो कि मैंने बारीक काट के रखा हुआ है। अब मैं इसमें डालूंगी थोड़ी सी लहसुन, लगभग एक टेबलस्पून, जो कि मैंने यहाँ पे बारीक काट के रखी हुई है। अब मैं इसमें डालूंगी एक टीस्पून Grated Ginger यानी कि अदरक, और इसमें डालेंगे हम हरी मिर्च। हरी मिर्च मैं यहाँ पे बहुत कम डाल रही हूँ, अगर आप तीखा खाते हैं तो आप ज़्यादा डालिए। अब मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़ा सा धनिया जो कि मैंने बारीक काट के रखा है। अब हम इसमें डालेंगे कुछ मसाले। सबसे पहले मैंने यहाँ पे नमक डाला स्वाद अनुसार। अब आधा छोटा चम्मच हल्दी, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर और आधा छोटा चम्मच अब इसमें डालूंगी मैं जीरा। जीरे से बहुत ही अच्छी खुशबू आती है। और आधा छोटा चम्मच खड़ा धनिया। खड़ा धनिया ज़रूर डालिए, इससे पकौड़ों में बहुत ही औसम टेस्ट आता है। इन सभी मसालों को Spring Onion में अच्छे से अब हम मिक्स कर लेंगे। अब मैंने यहाँ पे डाला एक चुटकी हींग। अच्छे से मिक्स करने के बाद मैं इसमें डालूंगी बेसन। मैं यहाँ पे एक कटोरी बेसन यूज़ कर रही हूँ, जो कि मैं एक साथ नहीं डालूंगी, दो भाग में आधा आधा करके डाल रही हूँ। इस बेसन से पकौड़े को अच्छे से कोट कर लीजिए। अब मैं डालूंगी एक छोटी कटोरी चावल का आटा। अगर आपके पास चावल का आटा नहीं है तो आप मिक्सर ग्राइंडर के छोटे जो पॉट होते हैं, जार होते हैं, उसमें आप थोड़ा सा चावल ग्राइंड कर सकते हैं। और अगर वो भी नहीं यूज़ करना है तो आप कॉर्नफ्लोर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इससे पकौड़ियाँ बहुत ही टेस्टी बनती हैं। और अगर नहीं है तो आप सिर्फ बेसन से भी बना सकते हैं, ये टोटली ऑप्शनल है। अब मैं इस आ, सारे मिक्सचर में थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसका एक बैटर बना लूँगी। पानी एक साथ बिल्कुल ना डालें, थोड़ा थोड़ा करके ही पानी डालें। ये पकौड़ियाँ खाने में बहुत ही औसम बनती हैं। लाइक प्याज के जो रेगुलर पकौड़े होते हैं ना, उससे भी इसका टेस्ट काफ़ी और ज़्यादा अच्छा आता है। तो एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा। तो ये थोड़ी थोड़ा पानी डाल के मैं इसे मिक्स कर लूँगी। अब इस पकौड़ों के घोल में क्या होता है ना, ये एक Ingredients होता है जो कि ऑप्शनल है, वो है सोडा। अक्सर लोग सोडा डालते हैं, अक्सर लोग अवॉइड करते हैं, बट सोडा डालने से क्या होता है ना कि पकौड़े अंदर से अच्छे सॉफ्ट बनते हैं। तो ये टोटली ऑप्शनल है। बट सोडा का अगेन एक ड्रॉबैक है कि उससे जो हमारा तेल होता है वो पूरा थोड़ा झाग झाग सा हो जाता है जब हम पकौड़े डालते हैं ना। देखिए अब यहाँ पे मैंने एक चुटकी सोडा डाला है।
और इसमें थोड़ा सा पानी डाल के इसे मिक्स कर लूँगी। आप चाहें तो अवॉइड करिए। अब देखिए तेल गर्म हो गया, इस तेल में से मैं लगभग दो टेबलस्पून गरम तेल जो है मेरे पकौड़ों के इस बैटर में डालूँगी। उससे क्या होता है ना कि पकौड़े बाहर से क्रिस्पी और अंदर से मॉइस्चर सॉफ्ट अच्छे बनते हैं। तो ये ज़रूर ट्राई कीजिएगा, ये मेरी मम्मा का सीक्रेट रेसिपी है जो कि मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। अब हम ये सारे पकौड़े के घोल से गरम तेल में छोटे छोटे पकौड़े डाल लेंगे। अब इन पकौड़ों को हम मीडियम फ्लेम पे अच्छे से फ्राई कर लेंगे। फ्लेम को आप मीडियम ही रखिए, फुल फ्लेम पे क्या होता है ना कि पकौड़े ऊपर से तो लाल हो जाएंगे बट अंदर से जो रहेंगे कच्चे, तो हमें इसे मीडियम फ्लेम पे ही अच्छे से फ्राई करना है। इसे बीच बीच में लगातार इसे चलाते रहिए ताकि ये हर एंगल से अच्छे से फ्राई हो जाए। देखिए अब हमारे जो पकौड़े हैं वो अच्छे से लाल हो रहे हैं, हल्के हल्के गुलाबी होना स्टार्ट हो चुके हैं। इसे गोल्डन फ्राई करने तक अच्छे से फ्राई कर लीजिए। देखिए तैयार है हमारे पकौड़े। अब हम इसे क्या करेंगे ना, टिश्यू पेपर पे या किचन टॉवल पे निकाल लेंगे ताकि वो ऑयल जो है एक्स्ट्रा उसमें से निकल जाए। तो सर्व कीजिए इसे आपकी मनपसंद हरी चटनी या फिर टोमेटो केचप के साथ। तो फ्रेंड्स कैसी लगी आपको मेरी रेसिपी बताइएगा। और अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर कीजिए। ThankYou.